इसको रिमोब करना काफी मेनत वाला काम हो सकता है दोस्तों अगर आपके पास सही टूल नहीं है और इस सरक्लिप को रिमोब करने के लिए बेसिकली हम लोगों को एक सरक्लिप प्लायर चाहिए होता है जो इस तरह का दिखता है अगर आपके पास सरक्लिप प्लायर नहीं है ब पॉइंटेड हो जाए और उसके लिए आपको एक फाइल टूल रिक्वाइड हो का यानि की सुद्ध हिंदी में इसको बोलते हैं रिती इससे दोनों सिरे आप गिस देंगे तो यह आपका जो नोस प्लायर है यह बेसिकली एक सरक्लिप रिमुब करने वाला प्लायर बन जाए और आपकी जो सरक्लिप है वह आसानी से रिमुब कर सकते हैं आप इससे एक्सपेंड करके भी और कंप्रेस करके भी है